सूर्य का हमारे जीवन में महत्व क्या है? मैंने पहले भी आपको कहा कि सूर्य के बिना ज्योतिष चलता ही नहीं है। बिना सूर्य के ज्योतिष की कल्पना की ही नहीं जा सकती। इसलिए हमारे जीवन में सूर्य का महत्व भी बहुत ज्यादा है, सूर्य का स्थान भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सूर्य का महत्व क्या है भाई? समस्त सृष्टि के ऊर्जा और प्रकाश का कारण सूर्य ही है। जिस ब्रह्मांड में हम रहते हैं उस ब्रह्मांड में जो ऊर्जा आती है या उस ब्रह्मांड में जो प्रकाश आता है, इसके पीछे जो ग्रह है वो सूर्य है। स्वास्थ्य का पूरा पूरा मामला सूर्य कंट्रोल करता है, लेकिन उसमें भी आंखों की समस्या, पेट की समस्या और हड्डियों की समस्या पूरी तरह से सूर्य के पास होती है। इसके अलावा जो सरकारी काम हैं, स्टेट के काम हैं, वो भी सूर्य के हैं। औषधि भी सूर्य की है, पिता का भी सूर्य से ही संबंध है और खाने पीने की चीजों के पीछे भी बहुत हद तक सूर्य की भूमिका होती है, बहुत हद तक सूर्य का योगदान रहता है। सूर्य अगर कुंडली में मजबूत हो, सूर्य अगर कुंडली में अच्छा हो तो व्यक्ति यशस्वी होता है, नाम और यश पाता है और जीवन में संपन्न होता है, जीवन में प्रॉस्पेरस होता है। अगर सूर्य कुंडली में कमजोर हो, सूर्य कुंडली में वीक साइड में हो, तो ऐसी दशा में जो व्यक्ति है जिसकी कुंडली में सूर्य कमजोर है वो दुर्बल होता है, रोगी होता है और निर्धन होता है। हृदय रोग की समस्या, आंखों की गंभीर समस्या या मोटे तौर पे अगर हम समझें तो जीवन के हर स्वास्थ्य की समस्या के पीछे जो ग्रह होता है उसे सूर्य कहते हैं। अगर कुंडली में सूर्य प्रबल हो जाता है तो छोटी-मोटी बीमारियां भी परेशान नहीं करती, और अगर कुंडली में सूर्य गड़बड़ होता है तो छोटी-छोटी बीमारियां भी बहुत ज्यादा परेशान करती हैं, बहुत ज्यादा दिक्कत देती हैं। सूर्य अगर अच्छा हो, आपके ऊपर कृपा कर दे, तो सूर्य की वजह से व्यक्ति को गवर्नमेंट जॉब या राजकीय सेवा की प्राप्ति भी होती है। एक बात समझ लीजिए कि आपकी कुंडली में अगर सूर्य बेहतर है तो तीन चीजें आपको जरूर मिलेंगी। पहला, अच्छा स्वास्थ्य, दूसरा, नाम और यश, तीसरा, परिवार का सपोर्ट और परिवार का सहयोग। और अगर सूर्य गड़बड़ है तो ये तीनों चीजें बिगड़ जाती हैं। इसीलिए सूर्य को बेहतर करना, सूर्य को मजबूत करना नितांत आवश्यक है। बिना सूर्य को मजबूत किए हुए आप अपने जीवन में बहुत सफलता नहीं पा सकते।